दोस्तों, अभी कुछ दिन पहले मैंने अपने YouTube channel पर एक वीडियो अपलोड किया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि आप अपनी CSC आईडी की मदद से बायोमेट्रिक के थ्रू एक नया pan card kaise bana सकते हैं। लेकिन दोस्तों, अब CSC आईडी की मदद से pan card बनाने का तरीका पूरी तरीके से चेंज हो चुका है। अब आप अपनी CSC आईडी की मदद से बायोमेट्रिक के थ्रू एक नया pan card तो बना ही सकते हैं, साथ ही साथ आप अपने pan card पर अपने मनपसंद के फोटो और signature भी प्रिंट करा सकते हैं। और अगर आपको अपने pan card में कोई भी अपडेट करना है तो वो भी आप बायोमेट्रिक की मदद से आसानी से कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इसके बारे में एकदम डिटेल से बताने वाला हूं, तो ये वीडियो आपको एंड तक देखनी है, बीच में स्किप नहीं करना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो भाई, बायोमेट्रिक के थ्रू एक नया pan card बनाने के लिए या फिर बायोमेट्रिक के थ्रू किसी भी pan card में अपडेट करने के लिए आपको CSC की इस ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है। इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस पर क्लिक करके आप इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। तो अगर आप किसी भी pan card में बायोमेट्रिक के थ्रू अपडेट करना चाहते हैं तो अपडेट करने के लिए यहाँ पे आपको एप्लीकेशन डिटेल्स का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको पैन अपडेट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करके आप pan card में अपडेट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि इस पर भी मैं एक वीडियो बनाऊं तो आप मुझे Comment कर देना, इस पर भी मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप बायोमेट्रिक के थ्रू एक नया pan card kaise bana सकते हैं। तो नया pan card बनाने के लिए यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, स्कैन बेस्ड ई साइन और ई के वाई सी। तो अगर आप यहाँ पे सेकंड ऑप्शन यानी कि ई के वाई सी को चूज करते हैं तो आपके आधार कार्ड पर जो भी आपका फोटो होगा वही आपके pan card पर प्रिंट होके आएगा और इसमें आपके pan card पर signature प्रिंट होके नहीं आएंगे, signature आपको मैनुअली अपने pan card पर करने होंगे। लेकिन अगर आप अपने मनपसंद के फोटो और signature को pan card पर प्रिंट कराना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन को चूज कर लेना है। मैं यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन को चूज कर लेता हूँ क्योंकि सेकंड ऑप्शन यानी कि ई के वाई सी पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको एप्लीकेशन टाइप का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको इंडियन सिटीज़न को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको पैन टाइप का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको फर्स्ट ऑप्शन यानी कि फिजिकल pan card और ई pan card को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना फुल नेम एंटर कर देना है जैसा आपके आधार कार्ड पे है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको कैटेगरी का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको इंडिविजुअल को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को एंटर करना होगा। तो डेट ऑफ बर्थ को एंटर करने के लिए यहाँ पे आपको कैलेंडर का एक आइकन मिलता है, इस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो आपको इस कैलेंडर से सेलेक्ट कर लेनी है। डेट ऑफ बर्थ को एंटर करने के बाद नीचे आपको अपनी ईमेल आईडी को एंटर कर देना है। सभी डिटेल को एंटर करने के बाद नीचे आपको डिक्लेरेशन पर टिक करना है। उसके बाद नीचे आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने एक्नॉलेजमेंट स्लिप आ जाएगी। अब यहाँ पे आपको एक सौ रुपए का पेमेंट करना होगा। तो पेमेंट करने के लिए नीचे आपको प्रोसेस टू पे का एक ऑप्शन मिलता है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने CSC का पेमेंट गेटवे आ जाएगा। अब यहाँ पे आपके वॉलेट से सत्तानवे रुपये काटे जाएंगे और इसमें आपको लगभग दस रुपये का कमीशन दिया जाएगा। तो यहाँ पे पेमेंट करने के लिए आपको अपनी CSC आईडी को एंटर करना है। उसके बाद नीचे आपको वैलिडेट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने CSC वॉलेट का पिन एंटर करना है और नीचे आपको पे पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप पे पर क्लिक करोगे तो आपका जो पेमेंट है वो सक्सेस हो जाएगा और आपको इस पेज पर रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। अब यहाँ पे आपको प्रोसेस टू NSDL portal का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा। इस फॉर्म को आपको फिल करना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर एंटर कर देना है। आधार नंबर एंटर करने के बाद यहाँ पे आपको अपना फुल नेम एंटर कर देना है जैसा आपके आधार कार्ड पे है। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है और यहाँ पे आपको टाइटल का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपने टाइटल को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने फर्स्ट नेम को एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना लास्ट नेम या फिर सरनेम को एंटर करना है और अगर आपका कोई मिडल नेम है तो वो भी आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। लेकिन अगर आपका कोई भी लास्ट नेम नहीं है, आपका केवल फर्स्ट नेम है, तो लास्ट नेम वाले ऑप्शन में आपको अपने फर्स्ट नेम को ही एंटर कर देना है और फर्स्ट नेम वाले ऑप्शन को आपको खाली छोड़ देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जेंडर का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपना जो जेंडर है उसको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको डिक्लेरेशन पर टिक करना है और नीचे आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको नेक्स्ट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको अपनी पेरेंट्स डिटेल को एंटर करना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको नो को चूज करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने फादर्स का फर्स्ट नेम एंटर करना है, यहाँ पे आपको लास्ट नेम एंटर करना है और अगर कोई मिडल नेम है तो वो भी आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। उसके बाद दोबारा से आपको यही सेम डिटेल को यहाँ पे एंटर कर देना है और अगर आप एक शादीशुदा महिला है तो भी आपको अपने पिताजी की डिटेल को ही एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको मदर्स नेम का ऑप्शन मिलेगा, लेकिन इसको एंटर करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये ऑप्शनल है। उसके बाद नीचे आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है सोर्स ऑफ इनकम, तो इसमें आपको नो इनकम को चूज कर लेना है। उसके बाद आपको नीचे आना है। अब यहाँ पे आपको एड्रेस का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे आपको अपने एड्रेस को एंटर करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपके आधार कार्ड से ही आपका एड्रेस ले लिया जाता है। लेकिन अगर आप अपनी संतुष्टि के लिए यहाँ पे एड्रेस को एंटर करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, ये टोटली आप पर डिपेंड करता है। अदरवाइज इसमें आपको एड्रेस को एंटर करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है।
उसके बाद यहाँ से आपको नो को चूज़ कर लेना है और यहाँ पे आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको अपने एरिया कोड को एंटर करना होगा, लेकिन अगर आपको आपका एरिया कोड नहीं पता है तो आपको नीचे आना है। उसके बाद यहाँ पे आपको इंडियन सिटीज़न का एक ऑप्शन मिलेगा, इसको आपको चूज़ कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको स्टेट का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपने स्टेट को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको सिटी का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपनी सिटी को सिलेक्ट कर लेना है। अब जैसे आप सिटी को सिलेक्ट करोगे तो नीचे आपको आपका एरिया कोड दिखाई देगा, इस पे आपको एक बार टिक कर देना है। अब जैसे आप इस पे टिक करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो एरिया कोड है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे एंटर हो चुका है। उसके बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको आधार कार्ड को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको प्रूफ ऑफ एड्रेस का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पर भी आपको आधार कार्ड को ही सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको proof of date of birth का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से भी आपको आधार कार्ड को ही सिलेक्ट कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको अपने फ़ोटो और signature को अपलोड करना होगा, जो भी फ़ोटो और signature आप अपने pan card पर प्रिंट कराना चाहते हैं। लेकिन दोस्तों फ़ोटो और signature को अपलोड करने से पहले आपको एक बात का ध्यान रखना है, आपका जो फ़ोटो है वो 200 डीपीआई से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए और आपके फ़ोटो का जो डायमेंशन है वो 3.5 पॉइंट इंटू टू सेंटीमीटर होना चाहिए और आपका जो फ़ोटो की जो मैक्सिमम साइज है वो 50 केबी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इसी प्रकार आपके जो signature है वो 200 डीपीआई से ज़्यादा के नहीं होने चाहिए और आपके signature की जो डायमेंशन है वो 2 इंटू फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर होना ज़रूरी है और आपके signature की जो मैक्सिमम साइज है वो 50 केबी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अब दोस्तों ये डायमेंशन आपको कैसे सेट करनी है, डीपीआई आपको कैसे सेट करनी है, फोटो आपको अपने कैसे रेडी करने हैं, ये मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। तो फोटो को अपलोड करने के लिए यहाँ पे आपको चूज फाइल पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सिस्टम की फाइल ओपन हो जाएगी। अब यहाँ से आपको अपने जो फोटो है उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे आपको अपलोड पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप अपलोड पर क्लिक करोगे तो आपका जो फोटो है वो अपलोड हो जाएगा। इसी प्रकार आपको अपने जो signature है उनको भी अपलोड कर लेना है। फोटो और signature अपलोड हो चुके हैं। अब आपको नीचे आना है। अब यहाँ पे आपको अपने आधार कार्ड के पीडीएफ को अपलोड करना होगा। आपको अपने आधार कार्ड की फ्रंट साइड और बैक साइड दोनों को अपलोड करना है और आपके आधार कार्ड का जो फॉर्मेट है वो पीडीएफ होना चाहिए और आपके आधार कार्ड की जो मैक्सिमम साइज है वो 300 केबी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो आधार कार्ड को अपलोड करने के लिए यहाँ पे आपको चूज फाइल पर क्लिक करके अपने आधार कार्ड को चूज कर लेना है। तो आधार कार्ड को चूज करने के बाद यहाँ पे आपको अपलोड पर क्लिक कर देना है। जैसे आप अपलोड पर क्लिक करोगे तो आपका जो आधार कार्ड है वो सक्सेसफुली अपलोड हो जाएगा। उसके बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको अपने पहले इसका नेम एंटर करना है। उसके बाद नीचे आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप सबमिट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने आपकी एप्लीकेशन का प्रीव्यू आ जाएगा।
इसको आपको अच्छे से चेक कर लेना है। अगर आपको लगता है कि आपको अपने फॉर्म में कुछ एडिट करना है तो नीचे आपको एडिट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके आप अपने फॉर्म में एडिट कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि सब कुछ सही है तो नीचे आपको कंफर्म का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने ई के वाई सी ऑथेंटिकेशन पेज आ जाएगा। अब यहाँ पे आपके कंप्यूटर के साथ में फिंगरप्रिंट डिवाइस कनेक्ट होना जरूरी है। अब ई के वाई सी करने के लिए यहाँ पे आपको बायोमेट्रिक बेस्ड ई के वाई सी का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको सेलेक्ट डिवाइस का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है और जिस भी कंपनी के आप फिंगरप्रिंट डिवाइस यूज़ कर रहे हैं उसको यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। मैं यहाँ पे मंत्रा को सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब जैसे आप सेलेक्ट करोगे तो आपकी फिंगरप्रिंट डिवाइस में लाइट ऑन हो जाएगी, उस पर आपको अपने फिंगर रखने हैं। फिंगरप्रिंट सक्सेसफुली कैप्चर हो चुके हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ई साइन ऑथेंटिकेशन पेज आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको ई साइन करना होगा, तो ई साइन करने के लिए यहाँ पे आपको बायोमेट्रिक बेस्ड ई साइन का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने एक नई विंडो ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पे आपको अपने आधार नंबर को एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी फिंगरप्रिंट डिवाइस को चूज करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको टर्म्स को एक्सेप्ट करना है और नीचे आपको कैप्चर पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको ओके पर क्लिक करना है। अब जैसे आप ओके पर क्लिक करोगे तो आपकी फिंगरप्रिंट डिवाइस में लाइट ऑन हो जाएगी, उस पर आपको अपने फिंगर रखने हैं। फिंगरप्रिंट सक्सेसफुली कैप्चर हो चुके हैं। उसके बाद आपको ओके पर क्लिक कर देना है। जैसे आप ओके पर क्लिक करोगे तो आपके सामने एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट आ जाएगी और यहाँ पे आपको आपका एक्नॉलेजमेंट नंबर दिखाई देगा। इसको आपको कहीं पे नोट करके रख लेना है, क्योंकि एक्नॉलेजमेंट नंबर की मदद से ही आप अपने pan card के स्टेटस को चेक कर सकते हैं।